तो नाव स्टुडेंट्स जिस जिस सेनेरियो की हमने अभी कुछ मॉड्यूल्स पहले जिसके हमने एंटिटीज को अडेंटिफाई किया था जिसके अंदर हमने एट्रिब्यूट्स को अडेंटिफाई किया था अब उस ही सेनेरियो को हम यूज करते वे attributes के अंदर से हम a primary key, unique key और foreign key को mark करेंगे, identify करेंगे तब के आपको यह flow पता लगना यानि आपका flow आपका बरकरार रहे कि हमने एक scenario से entities कैसे identify की, attributes कैसे identify किये, फिर उन attributes के further matter हमने कैसे identify किये यानि primary key, foreign key, unique key को हमने कैसे identify किया, ताकि you should learn the complete journey कि जब आपके पस requirement आती है, तो आप step by step उसको कैसे convert करते हैं into database so let us explore this thing, so now students, ये entities वो ही है, मैंने entities को बिल्कुल नहीं हाथ लगाया यानि building की entity है, apartment की entity है, customer की entity है, floor की है, received की है, ये वो ही है अब किया किया है मैंने, कि for example, building का name है कोई, address है, phone number है मैंने जान बूच के यहाँ पे NTN add कर दी है, जिसको हम लोग national text number भी बोलते हैं for example अब जो तो मेरा attribute और primary key है, अमोमान building का जो name होता है, वो unique होता है, वो repeat नहीं होता है और वो होता है, यानि ऐसा नहीं हो सकता, कि मैं building का address एड़ कर दूँ, phone number एड़ कर दूँ, और building का नाम ना एड़ करूँ तो मैंने यहाँ पे जो B name है, उसको primary key mark कर दिया, अब जिस attribute को हम primary key mark करते हैं, उसको हम लोग underline कर देते हैं और जिस column को मैंने unique key mark करना है, उसके साथ मैंने unique key लिख दिया, just for our understanding यह अमोमन लिखते हैं नहीं हैं, लेकिन discussion के लिए मैंने लिख है, कि national tax number अगर किसी building का है, अगर वो commercial है, उसका अगर tax number है, अगर होगा, तो वो unique होगा, और ऐसा भी हो सकता है, कि एक building है, वो commercial purpose के लिए use नहीं हो रही, तो उसका tax number नहीं होगा, तो उस case में NTN में value नहीं होगी, लेकिन क्योंकि यह unique की है, इसमें null value आ सकती है, moving forward, जो apartment का table है, उसके अंदे मैंने apartment ID को, मैंने primary की रख दिया, उसके बाद बाकी column को मैंने कुछ नहीं किया, अगर customer के table में, मैंने जो उसकी customer ID है, उसको primary की रखा, और मैंने CNIC एड़ किया, और email एड़ किया, email बड सारे ऐसे user भी होते हैं, जिनका email address नहीं होता, तो अगर तो email होगा, तो वो repeat नहीं हो सकता, unless मैंने username password शेयर किया हो किसके साथ, मना email repeat नहीं हो सकता, लेकिन there is a higher probability कि email किसी customer का नहीं भी हो सकता, तो इसको मैंने unique की रख दिया, अगर मैं इसको primary की रख दूँ, system रोकेगा न किसको primary की नहीं रखें, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है, कि कई customer का email ना भी हो, software नहीं कहेगा आपको, लेकिन logically it is wrong, जब for example, आपने customer का data add करना है, आपने email को primary की रख दी है, और अगर आपने email में को value enter नहीं की, वो आपको row ही नहीं enter करने देगा, data add ही नहीं करने देगा, तो उसकत आपका जो decision है, to make this as a primary key, वो गलत है, जब हम यह कहते हैं कि हम design level के decisions कर रहे हैं, तो उसे मुराद ये वाले decisions होते हैं, उसके बाद floor है, floor number को मैंने primary की रख दिया, और number of apartments, receive का table बहुत interesting है, क्योंकि इसके अंदर हमारे पास foreign की आ रही है, असान लफ़ों में, receive की एक apartment, यानि जिस apartment के gains received है, और जो customer है, यानि किस customer ने किस apartment के rent pay करना है, तो इस case में मैंने CID लिख दिया, CID को मैंने F के लिख है, it is a foreign की, इससे मुराद ये है, कि इस column में जो भी value आएगी, it will be referring here, जो कह हमें थोड़ी दे पहले discuss किया था, और जो apartment ID है, इसमें जो भी value आएगी, वो इस column से match करने चाहिए, this is it, नाम जो attribute है foreign की का, for example, यहाँ पे नाम differ कर सकता है, मैंने यहाँ पे AID लिख दिया है, आप apartment ID भी लिख सकते हैं, नाम से फरक नहीं पड़ता, लेकिन जो value आनी है, वो parent table से अगर match नहीं होगी, तो for example, मैंने यहाँ पे 2 add कर दिया, और यहाँ पे apartment में value 1 है, और 3 है, वो यहीं पे रोक देगा, error देदेगा, आपको यह two value एंटर ही नहीं करने देगा, रिसीब के table में, वो खाएगा parent record not found, असान लफजों में, कि अगर एक value की existence यहाँ पे नहीं है, तो child उसको use नहीं कर सकता, तो this is the key concept when we have to design databases, कि आपने घल्थ data को रोकना है, आजकल सारी game ही social media पे data की है, तो अगर आपने घल्थ data system में enter होने देना है, तो software रोकेगा नहीं आपको, लेकिन हमारा goal यह है, कि हमने घल्थ data रोकना है, these are those things, जिससे हम invalid data automatically रोकते हैं.